कर दिये अस्、्लामुलेकूम्, कैसे हैं हैं अब सब दीक हैं, यह हम डिसकस कर रहे हैं आए से आपका चेप्टर 10, इंकम फॉर्म अदर सोर्सेज। से पहले हम डिसकस कर चुक्क है आपका चेप्टर 4, Basic Concepts of Taxation, income from salary, income from property, it is income from capital gain. चेप्टर जो था उसके मैंने पास्ति है किर वाई किरवाई थी लेकिन इसके बागी चेप्टर üz know salary, property, capital gain, इन की ने बागा कमुछ यह करेंगे. पांचों के पांचों हैड तो हम इनका एक comprehensive question करेंगे हार head के साब से जब एक ऐसा question कर लेंगे जिसमें हमारे हार head के सारी बातें cover हो रही हो तो हम क्या कर लेंगे सारे के सारे को cover कर लेंगे क्योंकि जो हमारे income tax के question राते हैं उसमें आपका चैप्टर 11 पर 13 है उसके कुछ parts भी test हो रहे होते हैं तो उनको करने से पहले हम जो आपके past papers हैं उसको complete attempt नहीं कर सकते हैं इसलिए मैंने यह plan किया हुआ है कि जब हम चैप्टर complete कर लेंगे पांचों के पांचों head भी और tax credit और losses के adjustment हम कर लेंगे उसके बाद हम questions करेंगे पांच papers करेंगे जिसमें हमारा हर area और हम उस question को complete solve करने के काबिर हो सकते हैं आज हमने start करना है इनका from other source लेकिन अभी लास्ट लेक्च्चर में capital gain इनके मुझे से एक बाद कि skip हो गई थी तो पहले वो cover कर लेते हैं उसके बाद हम क्या करेंगे इनका from other source को continue करें जो बाद मुझे skip हो थी वो आपकी है non recognition rule जो आपकी study text में आपके slabis में नहीं लिखी भी लेकिन यह एक important concept है जो आपको लाज़मी बता होना चाहिए यह आपके slabis का part है यह test भी हो जो कब एक दो दफार लेकिन यह आपकी book में लिखा हुआ नहीं है तभी मैं इसको separately जहां पर लिख दी है आपको मैं समझा जेता हूँ कि यह होता क्या है non-recognition rule हमने capital gain में क्या पढ़ा दा कि जब कोई asset आप transfer करेंगे आप उसको dispose off करेंगे आप उस पर क्या करेंगे capital gain calculate करेंगे और उस पर अपना जो भी tax बनता होगा जिस class में जा रहा होगा उस पर हम क्या करेंगे tax pay करेंगे आपके माइंड में question आना चाहिए कि property जो होती है जैसे कि land हो गया building हो गया यह दर प्रॉप्टी जो inheritance में transfer होती है जब जा एक father अपने बेटे को gift करता है जा एक भाई अपने भाई को gift करता है एक husband अपने wife को gift करता है तो क्या जो बंदा gift कर रहा है उसका disposal तो है क्या उस disposal पर उसने gain calculate करना है क्या उस डिस्पोदल पर उसने gain calculate करना है तो कैसे calculate करना है ठीक है ना उस चीज़ को address करने के लिए law ने कुछ थिन्यारियों कुछ cases बता दी है कि इन इन cases में आपका एसे dispose of तो हो रहा है आपकी ownership transfer हो रही है लेकिन उस पर आपने कोई gain या loss calculate नहीं करना उस पर कोई या gain या loss पर tax आपने जमा नहीं करवाना उसको हम क्या कहते हैं non recognition rule अब हम पढ़ते हैं कि वो कौन से scenarios हैं वो कौन से situations हैं जिसमें आपने आपका ownership transfer कर दिया आपने disposal कर दिया लेकिन आपने कोई gain या loss calculate नहीं करना अंडर non recognition rule no gain or loss shall be taken to arise on the disposal of an acid यह कुछ 5-6 conditions हैं जिसमें हमने क्या करना है disposal consider करना है लेकिन gain calculate नहीं करना जी पहला point between supposes under an agreement to live apart अगर divorce हो रही है तो अगर वापस में एक agreement कर रहे हैं कि जी अगर husband के property है पांच million के उसके पास दो land है एक land क्या हो जाएगा transfer हो जाएगा wife को तो उस case में जो wife को transfer हो रहा है पांच million का gain husband के लिए क्या high disposal है तो ऐसी transfer पे ऐसी जो आप transfer कर रहे हैं उस पर आपने कोई gain calculate नहीं करना ठीक है बाइज आप दे ट्रांसमिशन आप दे एसेड एक्जी क्यूटर और बैनी फिश्री ओन देथ आफ देथ परसंट अगर एक अपने पड़े थे लिस्टेट कंपनी अपने पड़ी थी लिस्टेट कंपनी के शेयर सिक्यूर्टी पर आपने कैफिटर गेन calculate किया था एक परसंट था उसकी कंपनी लिस्टेट कंपनी में शेयर प्रचेज की वाज़े 10,000 उसकी डेथ हो गई अब उससे अपना वहाँ पर कोई बैनिफिस्टी बताया होगा अपने बेटे का नाम बताया होगा आप उसकी details दी होगी वह automatically उसके नाम पर ट्रांफर हो जाएंगे ठीक है ना अब यहां पर जो परसंट की death हुई है और जिस परसंट को ट्रांसफर हुए अब जिस परसंट की death हुई है उस पर यह disposal तो है लेकिन law कहता है उस case में आपने यहां पर इसका कोई gain calculate नहीं करना उसका कोई text जमा नहीं करवाना फिर हम पढ़ते हैं point four यह को बाद में देखते हैं by reason of compulsory acquisition of the asset under any law where the consideration received for the disposal is reinvested by the recipient in an asset of a like kind within one year of the disposal जी मैं आपके example देता हूँ लहोर में आपके दातर रह रहे होंगे जिस भी एरिया में आप रह रहे हैं क्राची में रह रहे हैं जहां से भी आप दिक लक्टे सुन रहे हैं जब कोई government project start करती है let's suppose कहते हैं कि अब हमने एक इस route पर जैसे लहोर में उन्होंने motor बनाई है आ अब उस route पे जितने भी लैंड या शॉप सारी थी उन्होंने क्या करने सारी की सारी पर्चेस करनी अब जो person है जिस person की वह ownership में थी अब उसने law की वजह से government है ना government की compulsion के जैसे क्या कर दिया है उस शॉप को dispose of कर दिया था अब उसका disposal तो है लेकर क्योंकि वह एक दुकानदार था जाहरी सी बात है उन्होंने क्या बनानी है अगर वह government को उसने वह दुकान बेची और 12 महीनों के अंदर वह दुबारा वह इसी दुकान एक और नही परचेस क करके बना लेता है तो उस केस में जो उस पर हमने कोई gain या loss calculate नहीं करना है इसे आपको काफ़े example मिल जाएंगी आपके अपने लाके में बैसा हुआ होगा जब city में से कोई project government start करती है और अगर कोई ऐसी जमीन है property है जो उस project के जमीन में आ रही है तो government क्या करती है उनको व इस यर में विदें 12 मांथ क्या करता है सेमी प्रतलगी property या property क्या कर लेता है asset purchase कर लेता है तो उस पहले डिस्पोदर पर कोई gain या loss purchase और यह gain loss calculate नहीं करेगा 5th point by a company to its shareholders आपको पता है जब company के liquidation होती है जब company complete खतम होती है बंद होती है उसके जतने भी assets होते है net assets सारी liabilities pay off करने के बाद उसके shareholders को distribute हो जाते है तो law कहता है कि company में क्या एक person है तो उस case में company क्या होता है disposal होता है लेकिन law कहता है उस case में company क्या करेगी disposal पर gain loss calculate नहीं कर लिए जब aop dissolve होगी और के case पर अपने partner से कुछ अपने से distribute करेगी उन पर भी aop का gain का सब्सक्राइब नहीं करेगी यह जो point है यह point यह आपने यहां पर अच्छी तरह समझना है इसको हम income from other sources में पढ़ेंगे और इन दोनों को मैं आपस में link करूंगा ठीक है और आपने understand क करना है क्योंकि law में बात है आप पस mental linked होती है आपको आपस में link करना पड़ता है कोई चीज जो capital gain में तो income नहीं बन रही जो बना dispose कर रहा है उसको इंकम नहीं बन रही अगर मैं अपने भतीजे को transfer कर रहा हूं ठीक है ना एक land as a gift मेरा वो disposal तो है लेकिन वो taxable gain नहीं है जहां पर law ने मुझे मना कर दी है ठीक है ना कहता है कि आपको एक ना exemption है लेकिन मेरे भतीजे को जो मैं gift कर रहा हूं क्या वो land मेरे भतीजे के लिए भी taxable है कि नहीं है जो exempt है वो हम income from other source में पड़ेंगे इन दोने को आपने अपस में link करना है और चीज तरह समझना है उस पर भी आप gain calculate नहीं करेंगे रतीजा बतीजी भांजा भांजी sister आपके भाई सार आपके क्या है relative है ठीक है ना अब वहां पर law ने relative को भी define कर दिया है तो आप को कर दा है कि आप अपने वो अबू के कदन को भी क्या कर रहा हूं relative उसको मैं gift कर रहा हूं नहीं relative इसमें क बतीजा हो और आपके अपने जो फैमिली है जिसको हम blood relations कहते है उनको आप क्या कर सकते हैं जहां पर एक adopted child भी है अगर आप अपने adopted child को भी क्या कर रहे हैं gift कर रहे हैं तो वो भी आपका relative में consider किया जाएगा और suppose of the individual अगर अपने दूसरे suppose को gift कर रहा है वो भी क्या अगर उस पर आप क्या करेंगे कोई gain calculate नहीं करेंगे next suppose of the individual और any of any person specified in clause है ठीक है अब यहां पर बात कर अगर अगर आप इन persons को gift करते हैं उस case में आपका कोई capital gain पर आप text पे नहीं करेंगे ठीक है अब next capital gain shall be recognized यह note मैं बताते हैं नहीं को मसला ना हो in case of disposal of an acid by way of gift to a person who is not a relative गर आप relative के इलावा किसी को क्या कर रहे हैं gift कर रहे हैं तो इस case में आप capital gain क्या होगा calculate होगा आप उस पर tax भी पे करेंगे तो इस case में कैसे मैं calculate करूँगा तो मैं calculate करूँगा cost मुझे पता है मैं क्या कर रहा हूँ gift to my friend ठीक है अब उस land की cost मुझे पता है मैं purchase की थी वो है 10 million लेकिन जिस date पर अब मैंने gift किया है gift मैंने free में किया होगा उससे को पैसे तो नहीं लिए होंगे तो उस case में हम क्या करेंगे हम करेंगे fair market value at date of gift मारी क्या होगी consideration होगी ठीक है अब मैं क्या करूँगा यहां पर मैं क्या करूँगा यहां पर नहीं तो मेरी fair market value थी 12 million हलांकि मैंने कुछ रुपए भी नहीं लिया उससे मैं यहां पर less cost क्या कर दूँगा लेस कर दूँगा फिर पर कितना गयन आ जाएगा में क्या करूंगा अब इस पर मैं क्या करूंगा और ुस पर मैं क्या निकालूंगा जहांब अगर आपका इस इंक्रीज किया तापके प्रश चीज़ इन जाहरी किया होती है आपकी चेंज होती रहती है इस पर आपका क्या करते हैं गिफ्टे गेन केलोकलेट करते हैं यह था आपका नॉन रिकोगनिशन डूल अब हम जाते हैं प्रॉपरली अपने इंकम फरॉ वो चार्ज किस बेसिस पर हो रही है अक्रूवल बेसिस पर चार्ज हो रही है या रिसीड बेसिस पर चार्ज हो रही है तेलरी हमने पढ़ा था रिसीड बेसिस पर चार्ज होती है जितनी साल में रिसीव होगी उसी पर टेक्स वे करना है ठीक है Capital gain, accruval basis पर है बशाक पैसे मिले है, चाहे नहीं मिले जिस साल में disposal arise हुए है, gain arise हुए है, loss arise हुए उसी tax year में क्या करूँगा, उस gain, loss को consider करूँगा Property, accruval basis पर है Other source आपका है, receipt basis पर Income of every kind Income of every kind received, receipt basis पर है By a person in a tax year Income from other source में आता क्या क्या है In short ऐसी income जो बाकी चारों हेड में नहीं आ रही वो कहां पर आएगी, income from other source में आएगी दुबारा सुन लें ऐसी income जो बाकी चारों हेड में cover नहीं हो रही ना वो salary है, ना वो income from property है ना वो income from capital gain है, ना वो income from business है और ना वो exempt है ठीक है ना? तो उस जो फिर क्या बचते है आपका लॉग है वो आपकी income क्या होगी? income from other source होगी अब ऐसी कौन सी income हो सकती है जो आपकी ना salary है ना आपकी वो property है, gain, property income है, ना capital gain है, ना business है अब मेरे पास एक surplus money पड़ी भी थी cash पड़ावाता मैंने जाकर bank में एक deposit, fix deposit करवा दिया कि मुझे आपने 10%, 12% annualis पर profit देना है ठीक है ना? अब मैंने bank में deposit करवाया bank ने मुझे annualis उस पर 10% क्या कर दिया? profit दिया let's suppose मैंने 1,00,000 deposit करवाया थिया पूरे साल का मुझे उस उस पर 10% क्या मिला? interest मेरे 10,000 रुग अब जी मेरी salary भी नहीं है, मेरी property भी नहीं है हमने property का scope cover कर लिए कि property में क्या क्या cover होता है capital gain भी मैंने पढ़ लिए, salary भी मेरी नहीं है और मेरा ये business भी नहीं है, ठीक है ना? हम अब भी जाकर business की definition पढ़ेंगे, उसमें ये fall नहीं करता आप business already पढ़ चुके मैं क्या हो, accounting के अंदर ये business भी नहीं है क्या बचा, profit on debt ये मेरा, कहाँ पर आएगा, income from other source में आएगा ठीक है, similarly, और भी बहुत सारी चीज़ें होती है हमने income from property में एक और चीज़ बढ़ी थी, rent from the sub lease of land और building एक थी, कि मैंने अपनी ownership में एक building थी, rent था, वो मैंने lease पर दिया है, rent पर दिया है वो तो cover होगी income from property में, लेकिन हमने वहाँ पर पढ़ा था, मैंने बताया था लेकर मैंने एक building lease पर ली है, rent पर ली है, उसको कि मैं further आगे सब lease कर देता हूँ किसी और को rent पर दे देता हूँ, जो मैं rent receive कर रहा हूँ, वो मेरी property income नहीं होगी वो मेरी other source income होगी, ठीक है, हमने वहाँ पर एक कौछ चीज भी बढ़ी थी, income from the lease of any building together with planter machinery, अगर वो building मेरी ownership में भी है, फिर भी, अगर मैं उसको planter machinery के साथ rent पर दे रहा हूँ तो पूरी का पूरा जो rent होगा, वो income from other source में आएगा, अगर मैं एक building rent पर दे रहा हूँ और उसके साथ साथ मैं उनको utility के bill भी चार्ज कर रहा हूँ, उनको मैं security के expenses भी चार्ज कर रहा हूँ, लोग कहता है, जो rent का portion है तो आपका income from property में जाएगा, लेकिन जो आपका utility, security और अधर जो आप benefit addition देने के लिए पैसे ले रहे हैं, वो आपका income from other source में आएगा, और बहुत साथ एजेंपल नहीं सारे को डिसकस करते हैं, जी, dividend, chapter 4 में आपकी, इसकी एक detailed definition है, dividend की, वहाँ पर मैंने कहा था, इसको मै income from other source में पढ़ूँगा, हम यहाँ पर पढ़ेंगे, यहाँ पर भी आपकी definition given है, इसको हम next वीडियो में separate discuss करेंगे, detail में, फोड़ी यह detailed discussion है, फिर आपकी है royalty, राल्डिया को पता है क्या होता है, जैसे brands होते हैं, वो आप अगर किसी को प्रणाम जूद करने के लिए देत हैं, पैसे लेते हैं, रॉयलिटी के नाम से मंतली पेमेंट लेते हैं, तो इसको हम रॉयलिटी कहते हैं, वो आपकी क्या है, इनकवरा हम बदर सोर्स है, इसकी भी definition है, थोड़ा हम रिटेल में इसको पढ़ेंगे, यहाँ पर आपकी cover होगा, यह देखें, यह भी हम next वीड है कि अगर tax extra cut जाए, आप extra pay कर दें, तो government क्या करती है, आपको refund कर देती है, हम chapter 14, 15 और 16 में बढ़ेंगे, उसके rules कि government कब refund करती है, government कितने दिनों के अंदर refund करना होती है, let's suppose for example, confirm date नहीं है, for example, मैं कहता हूँ कि government ने जिस date पर refund अप्रूव हुआ, उससे 30 दिन के अंदर क का करना है, मुझे पैसे वापस करने है, अगर government मुझे उससे 30 दिन के पैसे वापस नहीं करती, जैसे 30 दिन से टाइम उपर होगा, तो मुझे जो आपका existing market rate होगा, उसके accordingly, मुझे उस पर markup भी पे करेगी, let's suppose, मेरा refund बदा था 50 लाक रुपए का, government ने नहीं पे किया, 30 द साब से मुझे 12% क्या होता रहेगा, मेरे account में credit होता रहेगा, अगर मुझे 3 महीनों के बाद पैसे वापस करते हैं, तो मुझे प्रोडल वापस करेंगे, 60 लाक रुपए, अब 50 लाक तो वो portion है, जो मेरा actual refund था, मेरा principal portion था, अब late refund की वज़ए से, delayed refund की वजए से, जो चौपडी में cover होता है, यह ground rent क्या होता है, यह आपका जो आता है, जिसमें अपना ground rent पर दी होते हैं, आपके यहां पर होते हैं, cover होते हैं, ठीक है, point 6 हमने discuss कर लिए है, point 7 भी discuss कर लिए, point 8 भी discuss कर लिए, point 9 हम यह बाद में discuss करेंगे, तो टेल में है, आपके chapter 14 में यह ची लेक्स वीडियो में, point 10, any annuity और pension, आपके mind में आना चाहिए, कि हमने तो income from salary में पढ़ी थी, annuity और pension, वो तो वहां पर salary का part बनती है, यहां पर दुबारा क्यों बन रही है, अब पहले इसको discuss करने से पहला को यह ची बढ़ा दूँ, income यह, यह पढ़ते हैं, income which does not fall under any other head of income, would fall within this heading of income, ठीक है, therefore the kinds of income elaborated above from 1 to 17, यह point जो हमार यहां पर गेमन है, if fall within any other head of income, then the same may not be included again under this head of income, अगर pension मेरी already मैं cover कर चुक का हूँ salary के अंदर, तो फिर मेरी pension यहां पर मेरी income from other source में नहीं आएगी, यह कोई extra pension की बात कर रहे हैं, कि अगर आपकी pension जो cover हुई है salary के अंदर, अगर उसके लावर कोई आपको pension मिल रही है, कोई benefit मिल रहा है post employment का, तो आपका गहां पर cover होगा, आप उसको income from other source में एड़ करेंगे, कोई आपका price bond निकल आता है, कोई आप lottery win करते हैं, ठीक है वो आपको कहां पर आएगा, इंका from other source में आएगा, अगर आपने अपनी property दिये किसी company को, किसी institution को, को कि वो आपकी property के उपर, जो experiments करें, और उसके उपर क्या करें, किस चीज के लिए, natural resources को explore करने के लिए, उसके gain, जो आपको price ऐसे मिल रहे होंगे, वो आपकी क्या होगी, इंका from other source में fall करेंगे, the fair market value of any benefit, whether convertible to money or not, received in connection with the provision, use or exploitation of property, यहाँ पर कह रहे हैं, amount received, यहाँ पर अगर आप उसको ऐसी benefit मिल रहा है, जो के cash में नहीं मिल रहा है, तो काइंट में मिल रहा है, तो उसके fair market value होगी, वो आपको क्या होगी, इंका from other source में fall करेंगे, यह एक और चीज़, यह एक बड़ी मज़े की चीज़ है, जह हम डिसकस करते हैं, यह क्या है, आपको बता है कि जब आप एक बड़ी market में, जैसे कि हाल रोड मारकेट है, अफीज सेंडर एक बड़ी market है आपकी लाहर में, अगर मैं किसी shop keeper के पास जाता हूँ, उसे मैं कहता हूँ कि जणाब, आप मुझे यह shop क्या आप खाली करके मुझे रेंट पर दे देते हैं, मैं यूज़ कर सकता हूँ इसे, वो कि जणाब जो इसका honor है, वो इसका मंध्री रेंट लेता है, पांच लाग रुपए, वो तुमेरा rent expense है, अगर मंध्री मैं पेमेंट करूंगा, जो honor होगा, वो इनका फराओ प्रॉपटी में जाएगा उस बंदे की, वो करता है कि अगर आप चाहते हैं कि मैं ये shop खाली करूँ, तो मुझे आप उस shop को खाली करने के लिए 50 लाक रुपए देंगे, तब ही मैं ये खाली कर सकता हूँ आपके लिए, फिर आप इसको जूज करते रहें, ठीक है, अब जो बंदा पहले बैठा था, जहरी से बात है, उसने भी किसी को को ये amount pay की होगी, दुकान खाली करवान जगा करता है कि अगर ये आपकी पगड़ी आप कोई payment कर रहे हैं, अगर आप कोई job जगा खाली करवाने की payment कर रहे हैं, तो उस case में आपने क्या करना है, net करके, जो आपने पैसे ली है, let's suppose, मेरी center में shop है, एक परसा मेरे पास आया, ज़र आप क्या भी shop खाली करते हैं, आ मैं कहता हूँ, आपका जो मेरा honor है इस building का, इस shop का, वो बंतली पांच लाग रेंट लेता है, तो आपको उसे पांच लाग रेंट पेक करना पड़ेगा, वो उस बंदे का और honor का मसले है, मैं कहता हूँ, अगर आप चाहते हैं, कि मैं ये दुकान खाली करूँ, आप मुझ को पैसे दिया हूँगे दुकान खाली करूँ करूँ के, let's suppose मैंने उसे तीस लाग रुपए दिये थे, मैंने तीस लाग रुपए दिये थे दुकान खाली करूँ करूँ के, और पचास लाग ले रहा हूँ दुकान खाली करूँ करूँ के, जो net amount है, जो net benefit आप ले रहे है 20,00,000 रुपाय का उसको आपने this income shall be taxable in 10 years from a year of receipt in equal proportion जैसे हमने non-adjustable advance को 10 years पर किया था, similarly इसको भी हम 10 years में क्या करें इसको पढ़ते हैं, any amount received by a person as consideration for vacating the position of a building or part thereof, ठीक है, deduced by any amount paid by the person to acquire possession of such building or part thereof, जो मैंने पैसे लिए हैं दुकान खाली करने के, वो उसमें से less करूँगा, जो मैंने पैसे दिये थे by a person from approved income payment plan और approved annuity plan, अगर यह आपकी amount salary में cover नहीं हो रही, तो यह आपकी क्या होगी, income from अजसोस में cover हो जाएगी, यहाँ पर आप क्या करेंगे, उसमें tax pay करेंगे, any amount or fair market value of any property received without consideration or received as a gift other than gift received from grandparents, parents, spouse, brother, son or sister or daughter, यह आपका link कर रहा है इस point के साथ, इस point के साथ, यह link कर रहा है, जहाँ पर रित्वान है, अगर मैंने बतीजे को, अपनी भांजी को, इस दिक को यहाँ गिफ्ट किया है, तो मेरा वो gain नहीं है, लेकिन अगर हम यहाँ पर रहें, जो बंदा gift receive कर रहा है, वो कह रहा है, अगर मैंने gift receive किया है, इसको capital gain में नहीं जाएगा, उसका exempt है, उसने gain पर tax pay नहीं करना, लेकिन क्यों कि लॉग यह रहा है, अगर आपने इसके इलावा किसी से भी क्या लिया है, गिफ्ट लिया है, वो आपका income from other source में आएगा, other than gift receive from grand parents, parents, spouse, brother, sister, son or daughter, तो इस case में क्या होगा, जो मेरी, उस fair market value होगी, उस plot की 10 लाख रुपए, 12 लाख रुपए, मेरी income from other source का part बनेगा, clear हुआ, मेरे मामों के लिए same transaction exempt है, उसने gain पर tax pay नहीं करना, लेकिन वो ही transaction मेरे लिए income from other source में आ रही है, तो ख्याल करना है किसी से gift लेते हुए, ठीक है ना, मुझे पैसे ही नहीं मिले, कुछ भी नहीं मिला, लेकिन फिर भी मैं उस पर क्या करूँगा, tax pay करूँगा, मुझे 12 लाख रुपए, मेरी income का part बन जाएगा, जी 17th point, any amount received as a loan, advance deposit for issuance of shares or gift by a person in any tax year from an other person other than banking company or financial institution or not through a cross check, अब ये क्या है, कि अगर आपने loan लिया है, cash में, ठीक है ना, इसको आपको अपने note से बढ़ाता हूँ ये वहला point, वह अधर detail में वह अधर clear लिखा हुए, जी, any amount received in cash as a loan, cash, cash की बात हो रही है, as a loan, advance deposit from issuance of shares or gift by a person in a tax year from another person, अब other person में, अगर banking company से आपने cash में loan लिया है, तो चाले जाएगा, कोई मसला नहीं है, ये किसी financial institution से आपने loan लिया है, cash में तो वह भी कोई मसला नहीं है, उसके इलावा, अगर आपने किसी और amount से लिया है, किसी और person से लिया है, cash में, तो आपका पूरे का पूरा loan क्या हो जाएगा, income from other source का part बनेगा, However, it shall not be treated as income if the pair is a person who holds a national tax number and the amount is received through cross check or through normal banking channel, अगर आपको पैसे मिले हैं through cross check, तो आपको जो पैसे मिले हैं तो इस केस में आपको कोई अधर पस्ता भी loan दे सकता है, ठीक है, तो फिर आपके इनकों का part नहीं बनेगा, The amount is received as advanced for our sale of goods or supply, अगर आपके cash में पैसे received की हैं, आपको business है, आप पैसे advance में ले ले लेते हैं, आप बाद में inventory deliver करते हैं, तो आपको business में जाएगा, वो इनका अधर सोच में नहीं जाएगा, ठीक है, subject to above class, any amount or fair market value of any property received without consideration or received as a gift, यह हम already पढ़ चुके हैं, यह उपर वाला point था, यह पॉइंट यह हम cover कर चुके हैं, ठीक है, यह आपको इसमें cover होते हैं इनका प्राओं, अधर सोच में cover होते हैं, ठीक है, यह वाला point भी हम क्या करेंगे, नेक्स वीडियो में डिसक्स करेंग अब जो हमारे point रह गये हैं, वो रह गया आपका dividend, आपका profit on debt, आपका रह गया है, income, dream desk, triple one, and आपकी यह वाला point, ठीक है, यह paragraph मैंने cover कर लिया था, यह आपने पढ़ लेना है, वाकी, easy बात लीक हुई है, ठीकल यह dividend इसमें cover हो जाएगे, कल वीडियो में, ठीक हमारे पास profit on debt आजाएगा, वो भी cover हो जाएगा, यह आपकी है, examples है, जो मैं पहले पढ़ा चुका हूँ, यह वोई बाते हैं, जो हमने यहाँ पर पढ़ी है, ठीक है न, यह वोई बाते हैं, वहाँ आपको दो-तीन लिखी हमी है, फिर मारे पस क्या बात जाता है, admissible deduction, तो यह दो वी